आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल के साथ मारपीट मामले में सुप्रीम कोर्ट ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के सहयोगी विभव कुमार से कई सवाल पूछे। उच्चतम न्यायालय ने विभव कुमार के वकील से पूछा है कि क्या मुख्यमंत्री आवास निजी बंगला है? क्या इस तरह के गुंडे को मुख्यमंत्री आवास में काम करना चाहिए? सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के पूर्व निजी सचिव विभव कुमार को गुंडा बता दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने मुख्यमंत्री केजरीवाल पर भी काफ़ी गंभीर प्रश्न उठाए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि क्या केजरीवाल के ऑफ़िस को गुंडे रखने की ज़रूरत है? सुप्रीम कोर्ट ने यह टिप्पणी विभव कुमार की जमानत याचिका पर सुनवाई करते हुए कही है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस उज्जवल भुइयाँ और जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस दीपांकर दत्ता ने गुरुवार 1 अगस्त 2024 को विभव कुमार के मामले की सुनवाई की। कोर्ट ने कहा, क्या मुख्यमंत्री का बंगला कोई निजी आवास है? मुख्यमंत्री आवास को ऐसे गुंडे रखने की क्या ज़रूरत है? ऐसा क्या हुआ है? हम तो आश्चर्यचकित हैं। सवाल है कि ऐसा कैसे हुआ? कोर्ट ने कहा, क्या यही तरीका है? क्या ये एक निजी आवास है? या मुख्यमंत्री का घर है? आप ऐसा कहना चाहते हैं जैसे कि कोई एक गुंडा घुस आया और आप उसे बचाना चाहते हैं। विभव कुमार ने एक महिला पर हमला किया है। क्या विभव कुमार को ऐसा करते समय कोई शर्म आई? सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि स्वाति मालीवाल ने हमले से पहले अपनी शारीरिक स्थिति भी विभव कुमार को बता दी थी, फिर भी उन्होंने हमला किया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि विभव कुमार पूर्व सचिव हैं। कोर्ट ने कहा कि यदि स्वाति मालीवाल को केजरीवाल के घर में रुकने की कोई अनुमति नहीं थी तो विभव कुमार को भी नहीं थी। कोर्ट ने इस मामले में कहा कि सामान्यतः तो जमानत दे ही देते हैं, यहाँ तक कि हत्यारों को भी जमानत मिलती है, लेकिन इस मामले में यह आगे चलकर बुरे उदाहरण के रूप में देखा जा सकता है। कोर्ट ने कहा कि अगर विभव कुमार नहीं जाँच प्रभावित कर सकते हैं तो आखिर कौन कर सकता है? इससे पहले दिल्ली हाई कोर्ट ने विभव कुमार को जमानत देने से इनकार कर दिया था। इसी के खिलाफ विभव कुमार सुप्रीम कोर्ट पहुँचे थे। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट से भी उन्हें कोई राहत नहीं मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में दिल्ली पुलिस को नोटिस भी जारी किया है। विभव कुमार पर आरोप है कि उन्होंने 13 मई 2024 को मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मिलने आई आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल से मारपीट की। स्वाति मालीवाल ने आरोप लगाया है कि उन पर विभव कुमार ने हमला किया और उनको ज़मीन पर गिरा तक मारा। स्वाति मालीवाल ने कहा है कि उनकी पिटाई के दौरान केजरीवाल के आवास में मौजूद लोगों ने उनकी मदद नहीं की। फ़िलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी अपडेट के लिए बने रहिए live tv news के साथ।